निलास, Unisex Salon and Academy, अपोजेट बदर विद्याले, विशाली नगर अजमीर, इंटरनाशनल वाच्चस कलेक्शन, बाइ मिनिट्स तू स्टाइल, माटिन दिलब्रेज अजमीर इस ख़बर की प्रस्तूत करता है, एस्ट्रान, Unisex Salon, कचेरी रोड अजमीर, सलोन जो आपको देता है स्टाइल नमस्कार मेरा नाम है सुशील और आप देख रहे हैं राजिस्थान में तेजी से बढ़ता है MPTV इंडिया नारीता संशोधन कानून को लेकर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है साथ मैं NRC की बाते भी की जा रही है बाजपा सरकार पर आरोप लग रहा है कि सरकार CA और NRC के माद्यम से दरम विशेश को तारगेट करने का काम कर रही है लेकिन विरोत के बाद बाजपा निता कह रहा है कि किसी भी भारते नागरिक को घबराने की जरुवत नहीं है हमेशा खुद भी यही कह रहा है खेर देश में बिगड़ते माहूल के बीच हमने प्रैस इंफॉर्मेशन बीरो से प्राब जानकारी पर कुछ अववाओं को दूर करने की कोशिश किये जिसमें आप सब क्यों मदद चाहिए जिससे एक्ट पर फैल रहे अववाओं को हम रोक सके इसलिए अब इन सवालों के जवाब को अववाओं के बाजार में पहुचा दीजिए जिससे हिंदुस्तान फिर से एकजूट हो जाए क्या नागरिक संशोदन कानून भारतियों हिंदू मुसलिम किसी को भी प्रभावित करता है नहीं इसका किसी भी भारतिय नागरिक के साथ किसी भी तरीके से कोई लिना दिना नहीं है भारतिय नागरिक भारत के सविदान दुआरा उन्हें प्रिदत्मोलिक अधिकारों का आनन लेता है कोई भी राज्य नागरिक संशोदन कानून को निरस्त नहीं कर सकता नागरिक संशोदन कानून से संबंदित गलत सूचना देने वाला अभियान चलाए जा रहा है ये कानून मुसलिम नागरिकों सहीद किसी भी भारते नागरिक को प्रिभावित नहीं करता है सवाल है क्या पाकिस्तान के बलुचियों एहमदिया और म्यामार के रोंग्याओं को इस कानून के अंतरगत रियायत नहीं दी जानी चाहिए तो नागरिकता अधिनियम 1955 के तहट नागरिकता संचोधन कानून किसी भी देश के किसी भी नागरिक को भारते नागरिकता के लिए आविदन करने से नहीं रोकता है ये तमाम किसी भी भारते नागरिक के लिए आविदन कर सकते हैं बर्षते वो नागरिक्ता अधिन्यम 1955 से संबंदित वर्गों में प्रदत योगिता को पूरा करते हो। पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान इन तीन देशों से आने वाले हिंदू सिख जेन बाथ पार्सी और इसाई शर्णातियों को इससे कैसे फायदा होगा। बहुत आसान है यदि इन तीन देशों से आए शन्नातियों के पास पासपोर्ट वीजा जैसे दस्तावेजों का अभाव है और वहां उनका उत्पिरन हुआ हो तो वे भी भारतिय नागरिक्ता के लिए आविदन कर सकते हैं नारेक्ता संचोधन कानून ऐसे लोगों को नागरिक्ता का अधिकार देता है इसके अलावा ऐसे लोगों को जटिल पिरकरिया से मुक्ति मिलेगी और ज़ल्द भारत की नागरिक्ता मिलेगी इसके लिए भारत में एक से लेकर 6 साल तक की रियाश की जरूरत होगी हाना कि अन्य लोगों को भारते नागरिक हासिल करने के लिए 11 साल तक भारत में रहना पड़ेगा क्या इसका मतलब यह है कि इन तीन देशों के मुसल्मानों को भारते नागरिक तक कभी नहीं मिल सकती नहीं इन तीनों और अन्यसभी देशों के मुसलमान हमेशा भारते नागरिक्ता के लिए आवेदन कर सकते हैं यदि वो इसके पात रहे नागरिक संशोधन कानून ने किसी भी देश के किसी भी विदेशी को भारत की नागरिक्ता लेने से नहीं रोका है बर्षते की वे कानून के तहित मौजूदा योग्यता को पूरा करें पिशले 6 वर्षों के दुरान लगबग 2830 पाकिस्तानी नागरी को 912 अफगानी नागरी को और 112 बंगलादेशी नागरी को भारतिय नागरीता दी गई है इन में से कई लोग इन तीन देशों में बहुसंच्यक समुदाय से हैं और ये तब भी जारी रहेगी जब वे पंजी करण या प्राकति करण के लिए कानून में पहले सी दी गई पात्रता शर्तों को पूरा करते हैं 2014 में दोनों देशों की बी सीमा समझोतक के बाद बंगलादेश के 50 से अधिक हिस्सों को भारती चेतर में शामिल करने के बाद बहुसंच्यक समुदाय के लगबक 14,864 बंगलादेशी नागरी को भी भारती नागरीता प्रदान की गई है क्या शर्णातियों की देखबाल के लिए सही उतिराष्ट के तहट भारत का दाइत नहीं है बिल्कुल है ये शर्णातियों की देखबाल करता है और भारत इस कानून के तहट अन्य शर्णातियों को दूर नहीं बेज रहा है भारत सही पिर्टेक देश के प्राकति करण के अपने नियम है भारत में दो लाग से अधिक श्रीलंकाई, तमिल, तिबती और 15,000 से अधिक अफगानी 20-25,000 रोंगिया और विदेशों से सैकड़ो अन्ने शणनार्ती वर्तमान में भारत में रह रहे और उमीद की जाती है कि किसी दिन जब वहां की स्तती में सुधार होगा तो ये शणनार्ती अपने गर वापस लोट जाएंगे लेकिन इन तीन देशों के हिंदूों के मामले में ये कानून इस्वास्तिक वाक्त को सिवकार करता है कि इन तीन देशों में उत्पिडन का माहौल कभी नहीं सुधनने वाला है क्या इन तीन देशों से गैर कानूनी रूप से भारत आये मुस्लिम अप्रवासियों को नागरिक संशोधन के अंतरकत वापस बिजा जाएगा तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं नागरिक संशोधन कानून का किसी भी विदेशी को भारत से भार बेजने से कोई लिना दिना नहीं है किसी भी विदेशी नागरिक को देश से भार बेजने चाहें वे किसी भी धरम या देश का हो उसकी प्रकरिया foreigners Act 1946 और Passport Act 1920 के तहत की जाती है ये दोनों कानून सभी विदेशियों चाहें वे किसी भी देश अत्वा धरम की हों देश में प्रिवेश करने रियायश पारत में गूमने फिरने और देश से भार जाने की पिरकरिया को देखते हैं इसलिए सामाने निर्वासन प्रकरिया सिर्फ गेर कानूनी रूप से भारत में रहराय विदेशियों पर ही लागू होगी यह पूरी तरह से सोच समझ कर बनाई गई कानूनी प्रकरिया है जिनका दूतावास उचायोग ने उच्छी चातरा दस्तावेद दिये हैं ताकि जब उन्हें डिपोर्ट किया जाये तो उनके देश के अधिकारियों द्वारा उन्हें सही प्रकरिया से रिसीव किया जा सके और असल में ऐसे लोगों को देश से बाहर बेजने की प्रकरिया तब ही शुरू होगी जब कोई वैक्ती दापॉर्णस एक्ट 1946 के तहद विदेशी साबित होगा श्रीलंका के तमीलों का क्या होगा 1964 और 1971 में प्रदान मंत्री इस्तरिय करार के बाद भारत ने 4,61,000 तमिल लोगों को भारते नागरिकता प्रदान की है वर्तमान में 95,000 तमिल लोग तमिलनाडू में रह रहे हैं और केंद्रों राज्जे से अनूवरती ले रहे हैं ये लोग अपनी पात्रिता पूर्ण होते ही नागरिता के लिए आवेदन कर सकते हैं केवल इन 3 देशों की सराना क्यूं और उप्रोक्त अधिसूचित संप्रताएं का केवल धार्मिक उत्पिढन ही क्यूं नागरिक संशोधन कानून तीन पडोसी देशों में धार्मिक आदार पर हुए उत्पिडन से संबन्दित है जहां सबीधान एक विशेस डाज疑 धरम के लिए प्रदान करता है इन तीनों देशों में अन्य धर्मों के अन्युयाईयों का धार्मिक उत्पिडन किया गया है ये कानून एक केंदरित कानून है जो इन छे अल्पसंचिक समुधायों के लिए एक विशेश इस्तती में एक उपाय के तौर पर कारे करेगा झाल